सो हेलो गाइस, कैसे हो यार सभी। तो गाइस आज से हम फिर से कंटिन्यू करने वाले हैं अपने सर्वाइवल सीरीज को, जो कि मैंने पिछला पार्ट वन डाल रखा था। अगर आपने नहीं देखा तो जाकर देख सकते हो। मैंने जैसे कि बोला था, मैं जब भी सर्वाइवल का न्यू सीरीज लाऊंगा उसके अंदर भाई मैं न्यू RTX यूज करूंगा, न्यू टेक्सचर पैक यूज करूंगा। एंड यस गाइस, आज मैं बिल्कुल न्यू यूज करने वाला हूँ। आज मैं यूज करने वाला हूँ नया बिट बाई थ्री टेक्सचर। तो वो सब चीजें तो आप देख ही सकते हो, बट अभी हम बात कर लेते हैं अपने सर्वाइवल के बारे में। तो जैसे कि मैंने पिछले एपिसोड में बोला था, मैं एक कमाल का घर बनाऊंगा, बट मुझे लगता है कमाल का घर बनाने के लिए मुझे थोड़ा सा क्रिएटिविटी डालना पड़ेगा एंड उसके लिए अभी थोड़ा सा वेट करना चाहिए। मेरे हिसाब से एक छोटा ही घर हो बट वो क्रिएटिव दिखना चाहिए। तो जब वो चीज होगा तभी मैं बनाऊंगा। और अभी जो मेरे हिसाब से सबसे जरूरी है वो है एक बेसिक सा फार्म, जिसके अंदर भाई मैं नॉर्मली भाई सीड्स डाल सकता हूँ, मैं वीट वगैरह उगा सकता हूँ, बट थोड़ा सा ऑटोमेटिक टाइप का बनाएंगे, जैसे कि खुद से जाकर तोड़ेंगे नहीं, कोई तरीका होगा जिससे तोड़ देंगे। सो उसके लिए थोड़ा रेड स्टोन का जरूरत पड़ेगा, जो कि मैंने ऑलरेडी माइन करके रख लिया है। सो यार बिल्कुल मजा आने वाला है। एंड अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। और ये घर देख सकते हो काफी अजीब है ना, पिछले एपिसोड में मैंने बनाया था, बस मजाक मजाक में बना लिया था भाई रहने के लिए। एंड फिलहाल इस एपिसोड में भाई इसी को यूज करना है, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिलहाल अंदर में भाई सारे सामान अपना फिट बैठ चुका है। तो ऐसा कुछ था हमारा। एंड देख सकते हो हमारे पास कुछ इतना सा सामान बचा हुआ है और कुछ मुझे रेड स्टोन मिले भाई जब मैंने माइनिंग करने गया तो। सो ये मेरे काम आने वाले फार्म बनाने के लिए। और अभी मैं बाहर में क्राफ्टिंग टेबल रख लेता हूँ, क्योंकि बाहर में अभी सारी चीजें होने वाली है, जो कि भाई यहाँ पे मैं रख देता हूँ नॉर्मली। और देख सकते हो भाई क्राफ्टिंग टेबल के ऊपर की थ्री डी डिजाइनिंग कितनी अच्छी है। सो अभी फटाफट से भाई रेड स्टोन टॉर्च बना लिया जाए, because इसका भी जरूरत मुझे पड़ने वाला है। एंड अभी आप सोच रहे हो कि भाई मैं कर क्या रहा हूँ, तो बस देखते जाओ मैं कर क्या रहा हूँ। अभी मुझे थोड़ा सा कोल का जरूरत है, क्योंकि भाई मैं अभी स्टोन बनाने वाला हूँ। कोबल स्टोन को भाई पिघला कर अभी स्टोन बनाने वाला हूँ। और ये मुझे अच्छे तरह से याद है, जब मैंने सर्वाइवल का पार्ट वन खत्म किया था तो मेरे पास अच्छे खासे कोल थे, बट अभी भाई स्टार्ट कर रहा हूँ तो देख रहा हूँ एक भी कोल मेरे पास तो है नहीं, पता नहीं कहाँ चला गया भाई, गायब हो गया क्या, कोई ग्लिच होगा या फिर मुझे गलत याद है। जो भी हो फटाफट से माइनिंग कर लेते हैं कोल। तो अभी चलो गाइस फटाफट से स्टोन को पिघला लिया जाए। इधर कर ले क्या, नहीं इधर तो नहीं है अपना भाई फर्नेस, फर्नेस है अंदर, तो अंदर चल के फटाफट से कर लिया जाए। बट ये क्या लॉजिक है यार, स्टोन कब से पिघलने लग गया। बट चलो minecraft में होता है तो भाई कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कर लिया जाए। एंड भाई लेट्स गो, बाहर चलते हैं हम। एंड मुझे लगता है कि वहाँ पे फार्म जहाँ पे मुझे बनाना है, यहाँ मुझे थोड़ा एरिया को फ्लैट कर लिया जाए, मतलब फ्लैट मतलब नीचे से भी भर देते हैं और ऊपर से भी, क्योंकि भाई नीचे थोड़ा सा अगर भरा रहेगा तो ज़्यादा बेटर रहेगा। एंड नीचे से भी कंप्लीट कर देते हैं, चारों तरफ से थोड़ा चौड़ा बना देते हैं। एंड जैसे जैसे मैं प्रोग्रेस करूँगा आगे पार्ट जैसे जैसे बढ़ेंगे, इस पूरे एरिया को बहुत खतरनाक सा बना देना है। ऐसे तो मैं सोचा था विलेज में जाऊंगा, बट अब मैं विलेज नहीं जाऊंगा, इधर ही सब कुछ बनाना है, क्योंकि भाई मुफ्त का माल नहीं चाहिए अपने को। बिल्कुल भाई अपना मेहनत से सब कुछ करने वाले हैं हम। सो अभी थोड़ा सा मुझे चाहिए डर्ट, तो ले लेते हैं। तो भाई ऑलमोस्ट पूरा एरिया मैंने फ्लैट कर दिया है नीचे से भी, क्योंकि भाई फार्म में भाई कितना ऊंचाई नीचाई जाएगा तो मुझे पता नहीं है, इसलिए मैंने पूरा भाई फ्लैट कर दिया, नीचे तक भी मैंने भाई भर दिया बिल्कुल आराम से। अभी भाई फार्म अपना बनाना स्टार्ट करते हैं। सो एट एट ब्लॉक का भाई बनाना है मुझे, क्योंकि वाटर जो है एट ब्लॉक तक आराम से ट्रेवल करता है एंड वाटर का इसमें भाई बहुत जरूरी काम होने वाला है, तो वो चीज़ आप देखते रहना। अभी बारिश होने लग गया तो गाइस अभी भाई सुबह हो चुका है एंड अभी मैंने देख सकते हो ये एट ब्लॉक का ऐसा भाई बना दिया है चरकोन सा। अब यहाँ पे मुझे नीचे से भाई कोबल स्टोन लगाना है दो दो ब्लॉक की ऊंचाई पर, ऐसे करके जैसे मैं कर रहा हूँ भाई ऐसे मुझे भाई साइड तक ले जाना है और यहाँ पे मुझे एक एक भाई कोने को भाई फिक्स कर देना है ताकि भाई वाटर को मैं रोक सकूँ। और यहाँ पे मुझे भाई लगाना है ट्रैप डोर, जिसके अंदर भाई वाटर अपना रहेगा एनी टाइम। अब इन सभी ट्रैप डोर के अंदर मुझे वाटर भरना है, जो कि भाई सबसे मुश्किल काम होने वाला है, क्योंकि भाई बार बार वाटर को लाके भाई डालना है एंड पूरा कंप्लीट भरना है, ऐसा नहीं कि भाई आधा अधूरा भरना है। तो भाई आठ आठ ब्लॉक का था तो मुझे आठ बार ये चीजें करनी होगी। और बस इतना ही नहीं गाइस, अभी तो और करना है, ये तो भाई कुछ नहीं है। सो भाई देख सकते हो इतना ही करने में शाम हो गया, भाई कैसे हो गया पता ही नहीं चला। तो अभी भाई साइड के बना लिया जाए भाई जहाँ पे वाटर हमारा रहेगा। तो अभी ये करते करते भी रात हो चुका है। सो अभी भाई सो जाते हैं फटाफट से, शुभ रात्रि गाइस, अब जो भी होगा सुबह होगा। हो गया गाइस, तो सुबह हो चुकी है एंड अभी फटाफट से भाई अपना फार्म पे वापस से काम स्टार्ट किया जाए। देख सकते हो भाई कितना मस्त भाई सन दिख रहा है बिल्कुल। सो अभी मुझे क्या करना था, ओके सो इस साइड का भी मुझे वही करना था जैसा मैंने उसमें किया था भाई, सबको कॉर्नर को मुझे जोड़ देना एक से एक बढ़कर। भाई यार ये पानी भरना कितना मुश्किल है यार, मतलब दोनों कॉर्नर पे पानी भरते भरते इतना टाइम क्यों कंज्यूम होता है। खैर जो भी हो, हो चुका है। तो अभी ऊपर से भाई कोबल स्टोन से इसको छुपा दिया जाए, बिल्कुल भाई दिखे नहीं पानी कहाँ पर एग्जिस्ट करता है। तो इधर का हो गया गाइस, अब उधर का भी कर लिया जाए फटाफट से। तो इधर भाई एक ब्लॉक लगा इधर, और यहाँ पे एक, और यहाँ पे एक, और इसको छुपा दिया मैंने, और इसको भी हो गया। एंड अभी जो मुझे काम करना है वो मुझे करना है भाई सभी को होए से बिल्कुल भाई क्लीन करना है। इधर भाई अपना बीज डालने वाले हैं हम, तो फटाफट से ये काम भी कर लिया जाए। और अभी पानी वाला काम भाई अभी और है भाई, इधर भी हमें खोदना है एट ब्लॉक तक, और एट ब्लॉक तक खोद के भाई उसके अंदर भी भाई पानी भरना है दोनों साइड। तो यार ये भी भाई करना है अभी फटाफट से। तो पानी वाला काम जो है ना गाइस बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूम कर रहा है। सो ये तो हो गया हमारा। अभी भाई फटाफट से सभी के अंदर पानी भर दिया जाए। तो पानी भाई मैंने भर दिया है बिल्कुल भाई जितना हो सकता था उतना एक साइड में, अभी भाई दूसरे साइड में भरना है बस। तो जल्दी जल्दी भर लिया जाए। और इसके बाद भाई वाटर का जरूरत नहीं पड़ने वाला है जब मैं भर दूंगा। तो इधर का भी हो गया, अब इसको कोबल स्टोन से छुपा दिया जाए भाई, दोनों साइड का मैंने छुपा दिया। अभी फटाफट से भाई खेत जोत लिया जाए, मतलब यार इधर होई का यूज होगा फटाफट से। तो इधर भाई पूरा एरिया मैंने कर दिया है क्लीन। एंड अभी भाई डाला जाए बीज अपना। तो देख सकते हो मेरे पास अभी सीड के नाम पे बस भाई वीट है, तो वीट से ही काम चलाएंगे। बट ये जैसा फार्म मैंने बनाया है इसके अंदर वीट ही नहीं कुछ भी मैं रोप सकता हूँ। एंड मैं आगे चल के आपको दिखाऊंगा वो कैसे वर्क करेगा। मतलब नॉर्मली तो ऐसे भी कहीं भी रोप सकता हूँ, बट वो चीज जो है ना काफी खूबसूरत लगेगी। मैं आगे चल के वो दिखाऊँ कैसे वर्क करने वाला। तो अभी फटाफट से रिपीटर बना लिया जाए, क्योंकि रिपीटर का काम होने वाला है। और यहाँ पे मैंने एक लीवर लगाया, और भाई जितना भी वॉल है ना इस वॉल में मुझे रेड स्टोन भाई लगाते रहना है। जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ तक मुझे ले जाना है सामने तक, एंड उसके ऊपर मुझे लगाने के बाद दो रेड स्टोन ब्लॉक और लगाना है। सो यहाँ पे लगा दिया जाए रिपीटर को, एंड रेड स्टोन को हमें ले जाना आगे तक, हमारा जितना भी ट्रैप डोर है उससे आगे ले जाना है। अब जैसे जैसे मैं स्विच आगे से लीवर टिपूंगा हमारा जो भाई ट्रैप डोर है वो बंद होगा और चालू होगा। तो ऐसे करके वर्क करने वाला है। तो ये मैंने यहाँ तक रेडस्टोन को लगा दिया है एंड अब जो है हमारा फार्म बिल्कुल कंप्लीट हो चुका है गाइस। ये काफी अच्छे से वर्क करने वाला है। सो अभी मैं ट्राई करके देख लेता हूँ। लीवर को मैं करता हूँ ऑन और वहां देखो ट्रैप डोर खुल गई और वाटर आने लगा और वाटर की वजह से जितने भी मैंने भाई वीट लगा था वीट भाई उखड़ गई। एंड अगर जब मेरा वीट बड़ा हो जाता, अगर वो बन जाता भाई वीट, तो भाई वो बाहर निकल गया था और यहाँ से मैं कलेक्ट कर सकता था नॉर्मली। तो ऐसे वर्क करता। अभी मैं जितने भी वीट से भाई लगा देता हूँ ये सब बड़े हो जाएंगे तो भाई इसको भाई निकाल लिया जाएगा नॉर्मली। भाई एक बार लीवर ऑन करके एंड लीवर बंद करूंगा तो वापस से वाटर चला जाएगा। तो ये बहुत अच्छी चीज होने वाली है। एंड गाइस ये देख सकते हो जितना भी एरिया बचा है मैं एट एट ब्लॉक करके नीचे तक ले जा सकता हूँ इस फार्म को एंड आगे चल के मैं कुछ भी रोप सकता हूँ। तो ये जो फार्म है बहुत बड़ा होने वाला है और ये जो घर है हमारा, इस घर को मैं यहाँ पे करने वाला हूँ इस एरिया में। ऐसा न्यू घर बनाऊंगा, इसको कैसे उधर डालूंगा। तो न्यू बिल्कुल क्रिएटिव घर को उस साइड करने वाला हूँ। ऐसा एक और फार्म बनाना है गाइस, वो आई थिंक आयरन फार्म बनने वाला है एंड आयरन का काफी यूज होने वाला है। सो आयरन का फार्म भी हम बनाएंगे। सो I know guys मैंने अपने वर्ल्ड में कुछ ज्यादा आज प्रोग्रेस नहीं किया, लेकिन इसके नेक्स्ट एपिसोड में मैं जो सोच रहा हूँ भाई वो मुझे करना है, मतलब आयरन फार्म और एक क्रिएटिव घर। सो आप डिस्कॉर्ड मेरा ज्वाइन कर सकते हो अभी कभी और घर का आइडिया दे सकते हो। मैंने पिछले एपिसोड में भी बोला था बट कुछ खास घर का कोई आइडिया नहीं आया। सो डिस्कॉर्ड ज्वाइन करो एंड मुझे आइडिया दो, हम मिलकर बात करेंगे। और गाइस फटाफट से कमेंट्स में बताओ आपको ये फार्म कैसा लगा, रेटिंग दे दो। और अगर मेरी बात की जाए तो मुझे तो यार बहुत सही लगा, क्योंकि ये जो फार्म है काफी क्रिएटिव सा है और इसकी सबसे अच्छी बात है कि इसको आप धीरे धीरे बड़ा कर सकते हो। बस एट ब्लॉक का भाई नीचे नीचे गहरा करते हुए ले जाओ एंड इसके अंदर भाई आप कुछ भी भाई रोप सकते हो। तो ये काफी इसकी सही चीज होने वाली है, मतलब इसके वजह से भाई कितना भी वर्ल्ड आपका एडवांस हो जाए इसको काफी लंबे समय तक तो यूज कर ही सकते हैं। सो या गाइस फटाफट से कमेंट्स में रेटिंग दे दो एंड अभी तक गाइस वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो। इसी के साथ गाइस आज के लिए बस इतना ही, मैं मिलता हूं ऐसी कोई नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गाइस अपना ख्याल रखो।